हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की तैयारी बेहतर चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में जो आपका CRPF, CISF, BSF head constable ministerial SI का एग्जाम होने वाला है फरवरी मार्च 2023 को, उन्हीं के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चन के आंसर देने का। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। तो आज के सेशन में पहला क्वेश्चन, सूर्य के विकिरण का पराबैंगनी प्रकाश किसकी परत के कारण पृथ्वी के वायुमंडल में नहीं पहुंच पाता? Oxygen, hydrogen, ozone, helium. C option correct हो जाएगा, ओजोन। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, ओजोन परत पृथ्वी के वायुमंडल की एक परत है जिसमें ओजोन गैस की सघनता अपेक्षाकृत अधिक होती है। ओजोन परत के कारण ही पृथ्वी पर जीवन संभव है। यह परत सूर्य के उच्च आवृत्ति के पराबैंगनी प्रकाश की 90 से 99% मात्रा अवशोषित कर लेती है, जो पृथ्वी पर जीवन के लिए हानिकारक है। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। सो गाइस, अगला क्वेश्चन है कि किस चीज को अधिक खाने से ही केवल पृथ्वी की अधिक जनसंख्या का भरण पोषण किया जा सकता है? भेड़ बकरे का मांस, अंडे, वनस्पति उत्पाद, गोमांस। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वनस्पति उत्पाद। अगला क्वेश्चन है गाइस कि पुरी में रथ यात्रा किसके सम्मान में आयोजित की जाती है? भगवान राम, भगवान शिव, भगवान जगन्नाथ, भगवान विष्णु। तो पुरी में रथ यात्रा भगवान जगन्नाथ के सम्मान में आयोजित की जाती है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। देखिए, जो आपका ये रथ यात्रा जो होती है भगवान जगन्नाथ है, यह एक हिंदू त्यौहार होता है जो हर साल उड़ीसा के पुरी में प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर में मनाया जाता है। तो ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है। भगवान जगन्नाथ पूजा जो भगवान विष्णु के एक फॉर्म के रूप में माना जाता है और यह वैष्णव के अनुयायियों द्वारा प्रतिष्ठित है। ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। एक चीज़ आपको और ध्यान में रखनी है कि भगवान जगन्नाथ के रथ को नंदी घोष भी कहा जाता है। अगर पेपर में पूछा जाए कि भगवान, भगवान जगन्नाथ के रथ को क्या कहा जाता है, तो आपको ध्यान में रखना है नंदी घोष कहा जाता है। चलिए बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन है गाइस कि गगन नारंग जिन्होंने लंदन ओलंपिक 2012 में कांस्य पदक पाया, किस रूप में प्रसिद्ध हैं?
Motor car racer, cricketer, air rifle shooter, footballer. C option correct हो जाएगा, एयर राइफल शूटर। गगन नारंग के बारे में महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। गगन नारंग भारत का एक राइफल निशानेबाज है। ओलंपिक गोल्ड क्वेस्ट द्वारा समर्पित हवाई राइफल शूटिंग खिलाड़ी हैं। ये लंदन ओलंपिक्स हेतु अर्हता लेने वाले प्रथम भारतीय थे। इन्होंने लंदन 2012 ओलंपिक में हुई पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में 701.1 अंकों के साथ कांस्य पदक हासिल किया किया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पाँच स्थायी सदस्य कौन-कौन से हैं? तो इनके स्थायी सदस्य हैं चीन, फ्रांस, रूस, यूएसए और यूके। तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं, उन्हें जान लीजिए आप लोग। पाँच स्थायी सदस्य रूस, ब्रिटेन, चीन, फ्रांस और संयुक्त राज्य अमेरिका हैं और ये देश किसी भी मूल प्रस्ताव को वीटो कर सकते हैं। इसके अलावा सुरक्षा परिषद में दस गैर स्थायी सदस्य देश शामिल हैं, जिन्हें संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा दो साल के कार्य के कार्यकाल के लिए चुना जाता है। ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है गाइस कि भारत के निम्नलिखित में से किस नगर में दो रेलवे जोन का मुख्यालय है? हुबली, नई दिल्ली, मुंबई, जबलपुर। देखिए गाइस, मैं आप अपना पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, लेकिन आप लोगों का जो रिस्पॉन्स है कुछ खास नहीं आ रहा है। तो आप लोगों से अनुरोध है कि आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी मुंबई। अगला क्वेश्चन देखिएगा, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व क्या है? 325, 352, 372 या 382? तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 382। कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार 382 भारत की जनसंख्या का घनत्व है। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार प्रति वर्ग किलोमीटर 1106 व्यक्तियों के साथ जनसंख्या घनत्व के मामले में सबसे ऊपर है। उसके बाद पश्चिम बंगाल 1028 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर के साथ जनसंख्या घनत्व में दूसरे स्थान पर है। अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में यह आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर और केरल में 860 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। जनगणना 2011 भारत की पंद्रहवीं जनगणना है और आज़ादी के बाद सातवीं। 2011 की जनगणना का आदर्श वाक्य क्या था? हमारी जनगणना हमारा भविष्य। पहली जनगणना की अगर हम बात करें तो पहली जनगणना अठारह सौ बहत्तर में हुई थी। अगली जनगणना वर्ष 2021 में हुई है। जनगणना हर 10 साल में होती है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। सबसे अधिक आबादी वाला राज्य की अगर हम बात करें तो सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है उत्तर प्रदेश। सबसे कम आबादी वाला राज्य केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप। सबसे अधिक आबादी वाला केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली। उच्चतम लिंग अनुपात केरल। उच्चतम साक्षरता वाला राज्य केरल। उच्च, उच्चतम घनत्व वाला राज्य है बिहार। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए बात करेंगे अगले क्वेश्चन की।
अगला क्वेश्चन है गाइस कि संसदीय प्रकार की सरकार में वह बराबर वालों में पहला होता है, वह कौन है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, विपक्ष का नेता, निचले सदन का अध्यक्ष। तो वी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, प्रधानमंत्री। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। भारतीय रुपये का अंतिम बार अवमूल्यन किस वर्ष किया गया? उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ चौरानवे, दो हजार। वी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अंतिम बार की बात हो रही तो वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में। देखिए भारतीय रुपया का पहली बार अवमूल्यन कब किया गया था, यह भी पेपर में पूछा जा सकता है, तो 20 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। अगर पेपर में पूछा जाए कि भारतीय रुपए का दूसरी बार अवमूल्यन कब किया गया था, तो दूसरी बार 6 जून उन्नीस सौ छाछठ को किया गया था, दूसरी बार, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से किस बैंक में कोई व्यक्ति अपना खाता नहीं खोल सकता? शहरी सरकार, शहरी सरकारी बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक, अनुसूचित व्यापारिक बैंक। बहुत इजी क्वेश्चन है यार, भारतीय रिजर्व बैंक। अगर बात की जाए भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी, तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 कोलकाता में हुई थी। ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। इसका हेडक्वार्टर जो है मुंबई में है और मुंबई में हेडक्वार्टर इसका जो है उन्नीस सौ उन्नीस सौ सैंतीस में इसका मुंबई में हेडक्वार्टर बनाया गया था। ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। अगर पेपर में पूछा जाए कि भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर कौन है, तो भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर है शक्तिकांत दास। ये भी आपको फैक्ट ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दूरदर्शन में रंगीन कार्यक्रमों की शुरुआत जो है वो कब से हुई है? तो पूरी डेट आपको याद करना है, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ बयासी ईस्वी, उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा उन्नीस सौ बयासी ईस्वी, यानी कि 25 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को रंगीन कार्यक्रमों की शुरुआत हुई थी। एकमात्र वेद जो गद्य एवं पद्य दोनों में लिखा गया है वह है Rigveda, Yajurveda, Samaveda, Atharvaveda. We option correct हो जाएगा यजुर्वेद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र यह कहां पर अवस्थित है? कर्नाटक, तमिलनाडु, गुजरात, राजस्थान। सही जवाब हो जाएगा कर्नाटक। कैगा परमाणु के बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट है। कैगा परमाणु ऊर्जा स्टेशन कर्नाटक भारत के कागा में स्थित एक परमाणु ऊर्जा उत्पादन स्टेशन है। यह परमाणु ऊर्जा निगम द्वारा संचालित है। यह महाराष्ट्र के तारापुर 1400 मेगावाट और रावतभाटा 1180 मेगावाट राजस्थान के बाद भारत में तीसरा सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा संयंत्र है। कर्नाटक के कैगा परमाणु ऊर्जा स्टेशन की एक इकाई ने 940 दिनों से अधिक समय तक बिना किसी रुकावट के लगातार काम कर नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है गाइस कि गुड फ्राइडे मनाया जाता है ईसा मसीह का शहीदी दिवस, ईसा मसीह का जन्म दिवस, बड़ा दिन होने के कारण, छोटा दिन या होने के कारण। तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ईसा मसीह का शहीदी दिवस। अगर बात की जाए कि गुड फ्राइडे ये कब मनाया जाता है, तो 2023 में गुड फ्राइडे 7 अप्रैल 2023 को मनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन, पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? केरल, तमिलनाडु, असम, कर्नाटक। तमिलनाडु का त्यौहार, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कौन करता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, गृह मंत्री। तो पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन राष्ट्रपति करते, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। देखिए, पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कौन करता है ये तो आपको पता ही चल गया, और राष्ट्रपति। अगर पेपर में पूछा जाए कि पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी, ये भी तो पेपर में पूछा जा सक-, जा सकता है। तो पिछड़े वर्ग आयोग की स्थापना 29 जनवरी 1953 को हुई थी। तो फैक्ट और भी हैं, उन्हें भी जान लीजिए। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना 29 जनवरी 1953 को भारत के संविधान के अनुच्छेद 340 के तहत श्री काका कालेलकर, ये काका कालेलकर आयोग के रूप में जाना जाता है। इसकी अध्यक्षता राष्ट्रपति के आदेश द्वारा की गई थी। यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन है गाइस कि हड़प नीति के अंतर्गत कौन से भारतीय राज्य कब्जे में लिए गए थे? तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, झांसी, नागपुर और सतारा। अठारहवां क्वेश्चन देखिएगा, किस राज्य का लोकसभा एवं राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश। तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। सो गाइस अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निम्नोक्त भागों में से किस एक में न्यायपालिका तथा कार्यपालिका के पार्थक्य का प्रावधान है? प्रस्तावना, मूलाधिकार, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, सातवीं तालिका। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, इटली, दक्षिण अफ्रीका। तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखिएगा, स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? Doctor John Mathai, C D Deshmukh, Jairam Das Daulatram, C Rajagopalachari. तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री थे डॉक्टर जॉन मथाई। महत्वपूर्ण फैक्ट उन्हें भी जान लीजिए। देखिए एक नाम आता है आपका के शनमुख चेट्टी, के शनमुखम चेट्टी स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री थे और उन्होंने पहला केंद्रीय बजट भी पेश किया था। बाद में इंदिरा गांधी ने 1970 से 1971 तक एक वर्ष के लिए यह पद संभाला और पहली महिला वित्त मंत्री बनी। भारत की वर्तमान वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण। ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंध गवर्नर जनरल कौन थे?
बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिंक। ठगी प्रथा के बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट है, उन्हें जान लीजिए कि ठगी प्रथा होता क्या है। देखिए गाइस, ठगी भारत में ठगी के कृत्यों को संदर्भित करता है जो पेशेवर लुटेरे और डकैत थे, जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक की उन्मूलन योजना के लागू होने के 600 साल पहले भारत में प्रचलित थे। अब आप लोग लॉर्ड विलियम बेंटिंक का कार्यकाल जान लीजिए। Lieutenant general Lord William William जो बेंटिंक जो थे गाइस, ये हेनरी कैवेंडिश बेंटिंक, जिसे लॉर्ड विलियम बेंटिंक के नाम से जाना जाता है, एक ब्रिटिश सैनिक और राजनेता थे। उन्होंने 1828 से 1835 तक भारत के गवर्नर जनरल के रूप में कार्य कार्य किया है। 1828 से 1835 तक भारत के गवर्नर जनरल के रूप में कार्य कार्य, कार्य किया है। तो ये उनका कार्यकाल था। इनका जो नाम था, मैं फिर से बता देता हूँ, इनका नाम था lieutenant general Lord William Henry Cavendish Bentinck. यह भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है गाइस कि संविधान के किस संशोधन द्वारा अनुच्छेद 338 में संशोधन करके अनुसूचित जाति तथा जनजाति आयोग के गठन के संबंध में प्रावधान किया गया था? इकसठवें संशोधन, छाछठवें संशोधन, पैंसठवें संशोधन, उनहत्तरवें संशोधन। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पैंसठवें संशोधन। चौबीसवां क्वेश्चन देखेगा, किसके समय में कंधार हमेशा के लिए मुगलों के हाथों से निकल गया? अब देखिए इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट है, जहांगीर, अकबर, शाहजहां, औरंगजेब। जहांगीर होगा या फिर शाहजहां होगा? मेरे हिसाब से तो होना चाहिए जहांगीर। तो कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या सही रहेगा, जहांगीर होगा या शाहजहां होगा आपके हिसाब से। मेरे हिसाब से तो जहांगीर होना चाहिए। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, जहांगीर ने शहजादा परवेज को कंधार पर आक्रमण करने का आदेश दिया, किंतु आसफ खां के हस्तक्षेप से यह स्थगित कर दिया गया। नूरजहां शाहजहां खुर्रम को राजधानी से दूर रखना चाहती थी, इसलिए उसने जहांगीर द्वारा खुर्रम को कंधार जाने की आज्ञा दिलवा दी, परंतु खुर्रम इस समय राजधानी से दूर नहीं रहना चाहता था, अतः उसने साम्राज्य की आज्ञा मानने से इनकार कर दिया। दरबार में षड्यंत्रों का लाभ ईरान की शाबाश ने उठाया तथा कंधार पर अधिकार कर लिया और इसी मुगल साम्राज्य की प्रतिष्ठा पर गहरा आघात पहुंचा और जहांगीर कंधार को पुनः प्राप्त नहीं कर सका। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक का काल संगमरमर का काल कहलाता है? जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, इनमें से कोई नहीं। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, शाहजहां। शाहजहां द्वारा अपने कार्यकाल में हर निर्माण में संगमरमर के व्यापक उपयोग के कारण उसके काल को संगमरमर का काल कहा जाता है। चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्री परिषद में शामिल एकमात्र महिला मंत्री कौन थी? विजयालक्ष्मी पंडित, सुचेता कृपलानी, सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृता कौर।
डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राजकुमारी अमृता अमृत कौर। 15 अगस्त 1947 को गठित जवाहरलाल नेहरू के पहले मंत्रिमंडल में राजकुमारी अमृत कौर एकमात्र महिला कैबिनेट मंत्री थीं। राजकुमारी अमृत कौर ने स्वास्थ्य मंत्री का पद संभाला और स्वतंत्र भारत के पहले और दूसरे मंत्रिमंडल में 10 वर्षों तक सेवा की। अगला क्वेश्चन देखेगा, महात्मा गांधी के प्रिय भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए जो पीर पराई जाने रे के रचयिता हैं Narsee Narsingh Mehta, Vallabhacharya, Kabirdas, Surdas. ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा नरसी नरसिंह मेहता। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा, guilty man of India's partition पुस्तक जो है वो किसने लिखी है? Jawaharlal Nehru, doctor Ram Manohar Lohia, Abul Kalam Azad, Sarojini Naidu. B option correct हो जाएगा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, जाने माने समाजवादी नेता डॉक्टर राम मनोहर लोहिया उस समय युवा थे और देश की आज़ादी और बंटवारे के घटनाक्रम को बहुत करीब से देख रहे थे। 1960 में उनकी पुस्तक guilty man of India partition नाम से एक किताब प्रकाशित हुई। यह किताब हिंद में भारत विभाजन के गुनाहगार नाम से उपलब्ध है। अगला क्वेश्चन देखेगा, दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनवाया गया? Sher Shah, Akbar, Shahjahan, Humayun. ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दिल्ली का जो पुराना किला है ये शेरशाह के द्वारा बनवाया गया। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, पुराना किला नई दिल्ली में यमुना नदी के किनारे स्थित प्राचीन दीनपनाह नगर का आंतरिक किला है। इस किले का निर्माण शेरशाह सूरी ने अपने शासनकाल में 1538 से 1545 के बीच में करवाया था। किले के तीन बड़े द्वार हैं तथा इसकी विशाल दीवारें हैं। इसके अंदर एक मस्जिद है जिसमें दो तलीय अष्टभुजी स्तंभ है। हिंदू साहित्य के अनुसार यह किला इंद्रप्रस्थ के स्थल पर जो पांडवों की विशाल राजधानी होती थी, जबकि इसका निर्माण अफगानी शासक शेरशाह सूरी ने 1538 से 1545 के बीच कराया था, जिसने मुगल बादशाह हुमायूं से दिल्ली का सिंहासन छीन लिया था। ऐसा कहा जाता है कि मुगल बादशाह हुमायूं की इस किले में के नीचे गिरने के कारण दुर्घटनावश मृत्यु हो गई थी। अगला क्वेश्चन देखेगा, अगला क्वेश्चन है गाइस, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की? Ashoka, Chandragupta, Bindusara, Kunal. B option correct हो जाएगा चंद्रगुप्त। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, प्रथम मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी। यूनानी लेखक जस्टिन ने लिखा है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी 6 लाख सेना को लेकर समस्त भारत को रौंद दिया था। अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो दरबार में रहे अलाउद्दीन खिलजी के Iltutmish, Mohammad bin Tughlaq, Qutbuddin Aibak. A option correct हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, अमीर खुसरो 1553 से 1325 बलबन जलालुद्दीन खिलजी और अलाउद्दीन खिलजी के समकालीन थे। उन्होंने बलबन के भतीजे मलिक छज्जू और बाद में शासक बलबन के शासनकाल में दरबारी कवि के रूप में अपने जीवन की शुरुआत की। बाद में उन्होंने जलालुद्दीन खिलजी और अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल का इतिहास लिखा।
अगला क्वेश्चन देखिएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन है कि वन रोपण प्रक्रिया है वन साफ करने की और पेड़ लगाने की, पेड़ काटने की, वन संसाधनों को एकत्रित करने की। वी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा और पेड़ लगाने की। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बाहरी वायुमंडल में ओजोन की परत हमारी मदद करती है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो सही जवाब हो जाएगा पराबैंगनी विकिरण का अवशोषण करने में। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, मध्य रात्रि सूर्य का क्या अर्थ है? मध्य रात्रि सूर्य का क्या अर्थ होता है? तो मध्य रात्रि सूर्य का अर्थ होता है सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, कंप्यूटर में वायरस होता है। कंप्यूटर में वायरस होता है वह प्रोग्राम जो कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर को हानि पहुंचाता है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। छत्तीसवां क्वेश्चन, निम्न में से किसको आरबीएससी का कब्रिस्तान कहते हैं? यकृत, अस्थिमज्जा, प्लीहा, परिशेषिका। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी प्लीहा। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट है। प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है क्योंकि यह पुराने आरबीसी रेड ब्लड सेल्स को हटा देता है और एक सक्रिय रक्त वाहिका अंग है और वयस्कों में ब्लड बैंक के रूप में कार्य करता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है गाइस कि तृप्त जल के थैलों में जल का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह सरलता से मिल जाता है, यह सस्ता और हानिकारक नहीं है, इसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक है, या फिर जल को गर्म करना आसान है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक है। अड़तीसवां क्वेश्चन देखेगा, पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का कारण क्या है? आसंजक बल का अभाव, पृष्ठ तनाव, आपस में मिल नहीं सकते, तेल की अपेक्षा जल हल्का होता है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, आसंजक बल का अभाव। अगला क्वेश्चन देखेगा, अधातुओं में निम्न में से कौन सा गुणधर्म सामान्य पाया जाता है? भंगुरता, चालकता, तन्यता, आघात वर्धकता। ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा भंगुरता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, प्रति ग्राम ईंधन द्वारा मोचित ऊर्जा की दृष्टि से निम्न में से सर्वोत्तम ईंधन कौन सा? Hydrogen, methane, ethanol, butane. ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हाइड्रोजन, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। विटामिन बी टू का अन्य नाम क्या है? Thiamine, haemoglobin, riboflavin, dextrose. Vitamin B two का अन्य नाम है ऑप्शन सी राइबोफ्लेविन। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन के नाम से भी जाना जाता है। विटामिन बी समूह का यह विटामिन अच्छी सेहत के लिए जरूरी होता है। खाने खाने के बाद उसे पचाने और उसमें से पोषक तत्वों को अवशोषित करने में यह मदद करता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कॉकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता क्योंकि उसका श्वसन अंग है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वातक ट्रेकिया।
तैतालीसवां क्वेश्चन देखेगा, पुरुष में मरकरी के विषाक्तन से कौन सा रोग होता है? सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मीना माता रोग होता है। अगला क्वेश्चन, गुणसूत्रों में होते हैं। चार ऑप्शन आपके सामने दिए जा रहे हैं, तो गुणसूत्रों में होते हैं आरएनए और शुगर। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसका सी ऑप्शन करेक्ट होगा, डी नहीं होगा। डीएनए और प्रोटीन, ये आपको मेरी बात ध्यानपूर्वक सुनिएगा। अगर ऑप्शन में आपके डीएनए हो, आरएनए हो, हिस्टोन हो या फिर गैर हिस्टोन हो और प्रोटीन हो, तो आप उस पर भी टिक कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? बहुत इजी क्वेश्चन है, आसानी से आप बता सकते हैं, तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यूरोक्रोम। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, मूत्र का पीला रंग यूरोक्रोम वर्णक की उपस्थिति के कारण होता है, जो कि एक विघटन उत्पाद है। इसका निर्माण टूटी फूटी या पुरानी लाल रुधिर कणिकाओं के हीमोग्लोबिन के विघटन के परिणाम स्वरूप होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस क्या है। अगला क्वेश्चन है कि अक्टूबर और नवंबर के महीनों में भारी वर्षा होती है। अक्टूबर और नवंबर के महीनों में भारी वर्षा होती है कोरोमंडल तट पर। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, भारत में शरद ऋतु अर्थात अक्टूबर नवंबर में लौटते मानसून, उत्तर पूर्वी मानसून से तमिलनाडु तट कोरोमंडल पर पैंसठ से पचहत्तर सेमी तक वर्षा होती है, जो आंतरिक भागों की तरफ घटती जाती है। अगला क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन है गाइस कि जैद मौसम में उगाई जाने वाली फसलें हैं तरबूज, सोयाबीन, मक्का, पटसन। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, तरबूज। जैद मौसम की प्रमुख फसलें जान लीजिए आप लोग। देखिए जैद मौसम की प्रमुख फसलें हैं तरबूज, ये तो मैंने आपको बता दिया है, इसमें खीरा भी आ जाता है, खरबूजा भी आ जाता है, ककड़ी भी आ जाती है, मूंग भी आ जाती है, उड़द भी आ जाती है और सूरजमुखी भी आ जाती है। तो ये जो सारी फसलें मैंने आपको बताई हैं ये आपकी जैद की फसलें होती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, एल्टा विस्टा है एक program, software, browser, search engine. तो ये सर्च इंजन होता है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हीरे का एक कैरेट किसके बराबर है? सौ एम जी, एक सौ पचास एम जी, दो सौ एम जी, ढाई सौ M G. C option correct हो जाएगा, दो सौ एम जी। आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन रहेगा, आहार में लवण का मुख्य उपयोग है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, भोजन के पाचन के लिए अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक एसिड लघु मात्रा में पैदा करना। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, जल में भोजन के कर्गों की विलयता को बढ़ाना, भोजन में पाचन के लिए अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक एसिड लघु मात्रा में पैदा करना, पकाने की प्रक्रिया को सरल बनाना, भोजन को स्वादिष्ट बनाना, ये आपके आहार में लवण का मुख्य जो उपयोग जो होते हैं उनके उपयोग होते हैं, ठीक है। तो छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मैं तो अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, लेकिन आप लोगों का रिस्पॉन्स हमें कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा है। सो गाइस, आप लोगों से, आप लोगों से अनुरोध है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।